आप बच्चे को सूर्य धरती को कैसे गर्म करता है, यह समझाने के लिए बच्चों को धूप में खड़ा करवाकर सिखा सकते हैं। आप बच्चे को सूरज की रोशनी में खड़े करवा सकते हैं और महसूस करवा सकते हैं कि उनकी त्वचा कैसे गर्म होती है। फिर वे छाया में खड़े हो सकते हैं और महसूस कर सकते हैं कि यह कितना ठंडा है। फिर आप बच्चे के साथ बात कर सकते हैं कि सूर्य पृथ्वी को गर्मी कैसे देता है। आप समझा सकते हैं, यही कारण है कि जब सूरज दिन के दौरान चमकता है तो गर्म होता है और जब सूरज रात में नीचे होता है तो यह ठंडा होता है। ऐसा करने से उन्हें यह समझने में मदद मिलेगी कि सूरज उनके आसपास की दुनिया को कैसे प्रभावित करता है।